Hello and welcome to the studio members. Eicher motor को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं और इस स्टॉक को ट्रेड करने से पहले हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में ही शेयर कर दिया था। आयशर मोटर को ट्रेड करने के लिए आज हम कंफर्म Candle Trading Strategy का यूज़ कर रहे हैं। आपको मालूम है कंफर्म Candle Trading Strategies में हम वॉल्यूम्स की काउंटिंग करते हैं। एक परफेक्ट पॉइंट पर, परफेक्ट लेवल पर, परफेक्ट प्राइस पर सर्टेन वॉल्यूम जो आती है हमें उसका यूज़ करना पड़ता है कैंडल काउंटिंग में। Candle counting in the sense के वॉल्यूम के कैंडल हमें वॉल्यूम बार्स का यूज़ करना होता है। यहाँ पर हमें बायर्स की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा दिख रही है, बायर सबसे ज़्यादा दिख रहे हैं या फिर सेलर्स के प्राइजेस हमको सबसे ज़्यादा दिख रहे हैं। जब यहाँ पर आप वॉल्यूम्स को यूज़ करोगे, देखिए इन शॉर्ट हम यहाँ पर फिर से आपको बता रहे हैं, प्रीवियस काफ़ी वीडियोज़ में दो आई थिंक दो वीडियोस थे जहाँ पर हमने कंफर्म Candle Trading Strategies के बारे में डिस्कशन किया था। फिर से उसको देख लेते हैं आज के दिन। देखिए मान लेते हैं कि ये एक स्टार्टिंग पॉइंट हो सकता है हमारा प्राइस के रीड करने का, यहाँ से लेकर के और आज के ट्रेडिंग सेशन तक, यहाँ तक हमको क्या दिख रहा है कि सेलिंग्स हमको सबसे ज़्यादा नज़र आ रही हैं, प्राइस में सेलर्स हमको सबसे ज़्यादा नज़र आ रहे हैं। एक तरह से बोल सकते हैं कि बियर्स के कैंडल सबसे ज़्यादा फॉर्म हो रही हैं। इसको देखिए, यहाँ पर देखिए सिर्फ एक कैंडल आई है बायर्स की। फिर से देखिए सेलर ज़्यादा, सेलर ज़्यादा, ज़्यादा सेलर, जितने भी प्राइजेस के ब्रेकआउट्स थे सारे के सारे इस कैंडल ने किए हैं। और सबसे मेन पॉइंट, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अभी तक मेरा जो जिस कैंडल ने प्राइस का ब्रेकआउट किया था, इस वाली कैंडल ने अभी तक इस कैंडल का ब्रेकआउट किसी भी कैंडल ने नहीं किया। इस वजह से यहाँ पर हम पूरी तरह से श्योर हैं कि सेलिंग अगर हम आयशर मोटर के अंदर करते हैं, एक सही जगह को फाइंड करके सेलिंग करते हैं, तो पास होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, हमारे ट्रेड के सक्सेसफुल होने के रेट बढ़ जाएंगे। ऐसा नहीं है कि सेलिंग की कैंडल को हमने देख लिया तो हम यहाँ पर जब ये बोल रहे हैं कि सेलिंग करेंगे तो ज़्यादा सक्सेसफुल होंगे तो कहीं से भी मैं सेल कर देना। एक सही लेवल होना चाहिए, एक सही पॉइंट होना चाहिए, सही प्राइस, सही जोन से आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा। किसी भी पॉइंट से ट्रेड एग्जीक्यूट करके अगर आप सोच रहे हैं कि सेलिंग कर लेंगे हम और सक्सेस हो जाएगा मेरा ये ट्रेड, तो थोड़ा सा इम्पॉसिबल टाइप की चीज़ है। एक सही लेवल पर होना चाहिए प्राइस को। अब देखिए सिर्फ हम यहीं तक मार्क कर लें, जो ये एरो हमने बनाया है अभी, इस एरो के पीछे से हमको सबसे ज़्यादा क्या दिख रहे हैं, सेलर्स। और यहाँ पर सेलर्स पावरफुल हैं बिकॉज अभी तक इनके प्राइस का ब्रेकआउट नहीं किया गया है। आप देख लीजिए जब हम इस कैंडल को मार्क करेंगे, ये देखिए इस कैंडल को जब आप मार्क कर लोगे, प्राइस ने अभी तक इस कैंडल का हाई ब्रेक नहीं किया है और लोस ब्रेक कर देने के बाद में प्राइस देखिए सीधे नीचे की दिशा में गिर गया। अब ये प्राइस मेरा गिरा कहाँ तक है, यहाँ तक। हम इसको भी मार्क कर लेंगे, मतलब ये एक लो लगा है और यहाँ पर कहीं एक हाई है। प्राइस देखिए क्या किया है, उसी रेंज पर आते हुए सपोर्ट लेता है, सपोर्ट लेकर के वापस अप साइड की तरफ चला जाता है और ये वाली जो स्विंग हाई है प्राइस यहीं पर मेरा इस वक्त कंसोलिडेट कर रहा है। ओके, अब देखिए वापस से फिर चलते हैं हम लोग अपने वॉल्यूम्स पर। यहाँ तक हम पहुँचे थे, इसके आगे क्या हुआ है इसको बहुत सही से बहुत आराम से ध्यान से सुनने की कोशिश कीजिएगा। वीडियो को अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। यहाँ पर देखिए फिर से सेलर सबसे ज़्यादा, बायर्स कम, सेलर ज़्यादा, बायर्स कम, पूरी तरह से सेलर्स, ये बायर्स। अब देखिए अगर हम इतने पूरे जोन को काउंट कर रहे हैं और सिर्फ एक इस जोन को छोड़ दें तो कहीं पर भी हमको पूरी तरह से इस पावर के साथ बायर्स नज़र नहीं आए थे जहां कॉन्टिन्यूस बाइंग की हो। अब ये कंसोलिडेशन का एक एरिया बन सकता है मेरा, ये प्राइस कंसोलिडेट हुआ है। अगेन देखिए प्राइस ने क्या किया है, यहाँ पर फिर से हमको सेलर्स दिखाए हैं, फिर से सेलर्स दिखाए, यानी कि हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो एक्टिविटी हुई थी अब ये फिर से कंटिन्यू। लास्ट कुछ एक सेशंस की जो एक्टिविटी हुई है मेरे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या किया कि एक हाई मार्क कर लिया और एक लो मार्क कर लिया। अब देखिए यहाँ से प्राइस को पकड़ने की और पढ़ने की कोशिश कीजिए। वॉल्यूम्स के थ्रू हमने क्या किया है, यहाँ पर ये पता लगाने की कोशिश की यहाँ पर बायर्स ज़्यादा थे और सेलर्स ज़्यादा थे, क्योंकि आज का जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है कंफर्म Candle Trading Strategy से यूज़ किया है। वॉल्यूम्स का प्योर यहाँ पर वॉल्यूम्स का यूज़ होता है। हमें आज के दिन सेलिंग ही करनी है वॉल्यूम्स को रीड करके जो हमने पाया। अब प्राइस पर भी एक बार नज़र डाल लेते हैं, वॉल्यूम्स को कर देते हैं हाई। ये जो एक कैंडल हमने मार्क की, हम इसका हाई मार्क कर लेते हैं। जब आप ये वीडियो देख लो तो आयशर मोटर का चार्ट आप ओपन करिएगा, देखते हैं आज का ट्रेड अपना सही होता है गलत होता है। जैसा भी होगा ये आपके सामने होगा, स्टॉप लॉस भी हिट होगा तो उसको हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो जैसे ही मार्केट हमारी क्लोज होगी इसको देखिएगा आप लोग, जैसे हम रीड कर रहे हैं। यहाँ से क्या हुआ है, प्राइस ने अप साइड में जाने की कोशिश की, ये एक हाई लगा, यहाँ पर एक हाई लगता है। हाई लग जाने के बाद में प्राइस एक डाउन मूवमेंट शो करता है हमको यहाँ तक, और यहाँ से अपसाइड की तरफ एक हाई प्राइस लगता है और वापस से प्राइस देखिए अपसाइड की तरफ। दो पॉइंट्स हैं देखिए, वॉल्यूम्स के थ्रू हमने क्या देखा कि हमें सेलिंग करनी है। हायर टाइम फ्रेम पर जब हम गए तो यहाँ पर एक हाई लगता है, मतलब लो से हाई की तरफ प्राइस जाता है, वापस से एक लो लगाता है और फिर अपसाइड की तरफ चला जाता है। मतलब हम एक ऐसे पॉइंट पर हैं जहां से प्राइस ऑलरेडी गिर चुका है। लीजिए हम इसको मार्क कर लेते हैं। प्राइस यहाँ से ऑलरेडी मेरा यहाँ पर गिर चुका है। वापस देखिए प्राइस ने क्या किया है, अप साइड की तरफ क्लोजिंग दे दी, यहाँ पर बायर्स ने क्लोजिंग दी। वॉल्यूम्स को याद रखिएगा, भूलिएगा मत। वीडियो अगर स्किप करके देखेंगे आप तो बहुत बड़ा उसका डिमेरिट क्या है कि कोई भी एनालिसिस हम कर रहे हैं ना तो आप मिस कर दोगे कुछ ना कुछ, एक छोटा सा पॉइंट भी अगर मिस करोगे तो नुकसान हो सकता है। नुकसान इन द सेंस कि आप ये जो हम एनालिसिस कर रहे हैं ये कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाएगी, समझ नहीं पाएंगे आप। ये जो हमने लाइन्स पे भी मार्क की, अगर आप इतना सा भी पॉइंट अगर मिस कर दोगे और बाद में आपके सामने अचानक से एक ही लाइन आ जाएगी टू डबल सेवन की, two double five seven six zero की, तो ये मिस हो जाएगी आपसे। अब प्राइस ने देखिए मेरा ये स्विंग अप साइड की तरफ ब्रेक किया था। अब देखिए क्या होगा, अब क्योंकि हमें ये लग रहा है वॉल्यूम्स को रीड करके, प्राइस को रीड करके कि हमें शॉर्ट करना है, यानी कि प्राइस में वीक लग रहा है, यहाँ पर प्राइस ने अपने स्विंग हाइज को ब्रेक किया। अब इस बात का जवाब दीजिए कि प्राइस अगर मेरा स्ट्रांग है, वाकई में स्ट्रांग है, तो उसको क्या करना होगा, अपनी इस कैंडल के ऊपर में जाना होगा, है ना। ये वाली जो कैंडल अपनी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर की कैंडल, इस कैंडल के ऊपर जाकर के ट्रेड करना होगा। बट प्राइस ने आज क्या किया है, प्रीवियस डे की रेंज के अंदर ही इसने ओपनिंग दी है, बाहर की दिशा में गया है, रिजेक्ट होकर के वापस अपनी ही रेंज के अंदर आकर के ट्रेड करने लगता है और फिर प्राइस मेरा नीचे गिर जाता है। और अभी ये जो पूरी की पूरी ट्रेड चल रही है आयशर मोटर की, ये चल रही है प्रीवियस डे की रेंज के अंदर, यानी कि प्रीवियस डे की रेंज के अंदर चल रही है। बहुत ज़्यादा चांस है प्राइस में अप मूव, क्योंकि ये दिखा चुका है, इसको अप साइड में जाना होता तो ये वापस अपनी कल की ही रेंज के अंदर नहीं आता। और वैसे भी हम देख रहे हैं तो यहाँ पर हमको प्राइस वीक नजर आ रहा है। आई थिंक क्लियर हुई होंगी चीज़ें काफ़ी सारी। यहाँ पर बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनको मार्क करना पड़ता है। अब जितने भी लेवल्स अभी हमने मार्क किए हैं इनको मार्क करिए, देखिए प्राइस की मूवमेंट्स क्या होती है। थोड़ा सा एक्सपीरियंस गेन कीजिए मार्केट के अंदर, पढ़िए, प्राइस को रीड करने की कोशिश कीजिए, थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट कीजिए मार्केट में। ये मार्केट जितनी मेरी है उतनी ही आपकी है। फ़र्क बस इतना है, मेरा देखने का नज़रिया कुछ और है और आपका देखने का नज़रिया कुछ और है। अगर आप ये सोच करके मार्केट के अंदर आए हो कि एक रात में, दो रात में, एक हफ्ते में, एक महीने में हमें यहाँ पर करोड़पति अरबपति बन जाना है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। ओके, सो ट्रेड बुक अपनी ओपन कर लेते हैं जल्दी से। Espresso login, position book, perfect. So ये मूवमेंट तो सडन मूवमेंट है I think. Okay, higher time frame पर ये सारी चीज़ समझ में आई होंगी। अब हम चलते हैं सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर, मार्किंग्स कर देते हैं। यहाँ पर हमने जो अपनी एंट्री ली है 2574 पर हमारी एंट्री है, 2574 ये मेरा एंट्री का पॉइंट है। ओके, प्राइस देखिए जब यहाँ से अप साइड की तरफ रिट्रेस होने के लिए गया था, ये वाला मूव, ये रिट्रेसमेंट का एरिया हमने अपना फाइंड किया, 2574 पर हमने अपनी एंट्री ली। स्टॉप लॉसेस जो हमने इसके अंदर लगा रखे हैं अपने, लगभग दस रुपये कुछ के स्टॉप लॉसेस हैं। यहाँ पर कहीं एक बार ऑर्डर बुक देख लेते हैं। सो परफेक्ट, स्टॉप लॉस 307 क्वांटिटीज़ के मेरे लगे हैं, पच्चीस सौ चौरासी रुपये बीस पैसे के स्टॉप लॉस हैं।
पच्चीस सौ चौरासी रुपये बीस पैसे। Okay, control V, perfect. So overall अपना जो आज का ट्रेडिंग का सेटअप है वो ये है। एंड अभी टारगेट हम लोग डिसाइड करते हैं इसके अंदर अपने, इसका कलर चेंज कर देते हैं रेड। ओके, सो देखिए यहाँ पर 307 क्वांटिटीज़ के साथ हम अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं एंड 307 क्वांटिटीज़ हमारी शॉर्ट हैं सेल साइड में। प्राइस हमारा कौन सा है, two seven two five seven four का। स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगाए हुए अपने 2584.20 के मेरे स्टॉप लॉसेस हैं। और इस वक्त की जो पोजीशन अपनी चल रही है, पूरा प्रॉफिट जो इस वक्त का रन हो रहा है फोर थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट अपना चल रहा है। 307 क्वांटिटीज़ का सारा का सारा ऑर्डर हमको मिल चुका है 2574 पर। ओके, एंड टारगेट्स के लिए हम इसके अंदर लगाएंगे 2533 के। प्राइस जब इस रेंज पर पहुंचेगा, हर बार की तरह हम इस बार भी वेट करेंगे, यहाँ पर प्राइस के जो भी मूवमेंट्स होंगे उसके आधार पर हम ये तय करेंगे कि यहाँ से हमें निकलना है या अपने ट्रेड को कंटिन्यू रखना है। बिकॉज ये वाली जो रेंज है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट पॉइंट है। प्राइस अगर इसको ब्रेक कर देगा इस वाली रेंज को, तो इसके अंदर मूवमेंट काफ़ी बड़े हमें देखने को मिल सकते हैं। काफ़ी बड़े इन द सेंस अब intraday के, intraday के अंदर हम कितने बड़े मूवमेंट लेंगे, फिर भी इसके नीचे अगर प्राइस निकलता है तो 1% के मूव कहीं ना कहीं हमको मिल सकते हैं। तो इसी वजह से ये जो सपोर्ट पॉइंट है ये थोड़ा सा डेडली होगा, यहाँ से काफ़ी अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। ये जो मूव इस वक्त चल रहे हैं अगर ये कंटिन्यू रहते हैं तो रेंज के नीचे हमें लगभग 1% का मूव मिल सकता है। ओके, सो <laughs> कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। ओवरऑल जो अपना आज का प्रॉफिट चल रहा है फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का चल रहा है। एंट्री स्टॉप लॉस टारगेट हमने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। Okay, so thank you and wait करते हैं, कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। मेंबर्स, इस वक्त तीन बजकर सात मिनट हो रहे हैं और ये जो कैंडल बन रही है अपनी तीन बजकर पाँच मिनट की कैंडल फॉर्म हो रही है। अब हम यहाँ से बाहर निकलते हैं बिकॉज कोई भी मूवमेंट देखिए नहीं हुआ है, प्राइस पूरे दिन साइडवेज रहा है। 1 2 3, अभी निफ्टी का चार्ट जब आप देखेंगे ना, 3 दिन से लगातार साइडवेज मूवमेंट है, कोई अच्छी मूवमेंट इसके अंदर आज हमें देखने को नहीं मिली, ना ही आज ना ही कल ना ही परसों के दिन। तो जल्दी से यहाँ से निकलते हैं, 2559 पर निकलते हैं। चलिए 2559। ओके, सारे ऑर्डर्स अपने देखिए एक एक करके निकल रहे हैं 2559 पर। परफेक्ट। तो आज का ये ट्रेड हमारा यहीं पर ख़त्म होता है। ओवरऑल जो अपना आज का प्रॉफिट है four thousand six hundred and seventy rupees का है, एटी पैसा। सो ऑर्डर बुक एक बार देख लेते हैं। देखिए जितनी भी क्वांटिटीज़ थी हमने सारी की सारी 2559 पर लगाई थी, 2558.96 पर एग्जीक्यूट हुई। स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल्ड है एंड 2574 ये अपना एंट्री का पॉइंट था। ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है फोर थाउजेंड रुपीज़ के अबव का प्रॉफिट है। सो निफ्टी को एक बार हम लोग देखते हैं। चलिए, ये पीडी लाइट है, पीडिलाइट को देखिए कल के दिन हमने शॉर्ट किया था, कल भी देखिए हमारा टारगेट नहीं मिला था, इसी रेंज पर आया था प्राइस। और मॉर्निंग में भी देखिए जहां पर लो लगा था प्राइस वहीं पर आया है। मॉर्निंग में देखिए जिस एक रेंज पर इसने लो लगाया था, एट द एंड सिर्फ ये वहीं तक आ पाया है। अभी तक इसने हमारा जो टारगेट है उसको कंप्लीट नहीं किया है। टारगेट्स कहाँ पर थे कल के? कुछ इस वाले जोन पर हमारे टारगेट्स थे यहाँ पर। तो टारगेट्स आज भी देखिए पूरे नहीं हो पाए हैं। मार्केट साइडवेज है, तीन दिन से मार्केट साइडवेज है। और ये जो साइडवेज मूव होते हैं ना मार्केट के, sideways market में ज़्यादातर लोगों के स्टॉप लॉसेस जाते हैं। मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट हमेशा फॉलो करना चाहिए। अक्सर क्या होता है कि हम लोग प्रॉफिट्स तो लिमिट में लेते हैं, 900, 1000, 12,000 के प्रॉफिट्स ले लेते हैं, लेकिन जब लॉसेस बुक करने की बारी आती है तो उसको बढ़ने देते हैं। बढ़ने इन द सेंस हम ये सोचकर नहीं बढ़ने देते कि हम इतना बुक करेंगे। मन में हमारे ये चल रहा होता है कि अभी प्राइस देखिए ऊपर आएगा, ऊपर आएगा, अभी नहीं आया ना, अभी थोड़ी देर में आ जाएगा, आएगा मार्केट ऊपर, हम तब निकलेंगे। एक्चुअली मार्केट ऊपर आती ही नहीं है, वो नीचे से ही नीचे चली जाएगी। तो नीचे से जब नीचे जाती है तो जैसे ही नीचे चली जाएगी, जब ज़्यादा लॉसेज होने लगते थ्री थाउजेंड, फोर थाउजेंड के लॉस तो बुक। और जब हम ये सोचते हैं मार्केट ऊपर आएगी, थोड़ी सी भी ऊपर आई, 300, 400, 900, 1000 का प्रॉफिट आप बुक कर लेते हो। कुल मिलाकर लॉस ज़्यादा बुक होते हैं और प्रॉफिट्स कम। sideways market एक ऐसी मूव फंसती है जहां पर रिस्क मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा अहम होता है, मनी मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करता है। तो किसी भी कंडीशन में टेक्निकल एनालिसिस एक बार गलत हो सकती है, चलेगा, मनी मैनेजमेंट को गड़बड़ मत कीजिएगा। आप किसी भी मार्केट को ट्रेड करो, मनी मैनेजमेंट को हमेशा फॉलो करना होगा। देखिए निफ्टी की मूव अभी देखते हैं हम लोग, कल की मूव्स देखिए, आज की मूव देखिए। ये ट्वेंटी एट्थ, ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टी एक जोन में ही मार्केट फंसी हुई है, कोई बड़ा मूव नहीं है, इसी एक जोन में मार्केट रुकी हुई है इस वक्त। Up down up down up down उसी में चल रहा है, up down up down. Moves कब आएंगे? जब प्राइस हमारी इस रेंज को अप साइड की तरफ ब्रेक कर देगा या फिर डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर देगा, बिकॉज ये वाला जो गैप है ये भी फुलफिल नहीं हुआ है। तो मार्केट अगर नीचे गिरती है तो टारगेट्स कौन से हो सकते हैं ये, और अगर अप साइड की तरफ जाती है तो टारगेट्स अप साइड के होंगे। तो आई थिंक एक वीडियो मुझे लगता है कि क्रिएट करना चाहिए कि कल हम क्या ट्रेड करें या कल के लिए मेरा व्यू क्या होना चाहिए। इसके ऊपर मैं सोचता हूँ कि वीडियोस क्रिएट करने चाहिए जो कि काफ़ी हेल्प करेंगे आप लोगों को जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे अपने मार्केट के अंदर। सो, देखते हैं, समय मिलता है तो आप लोगों के लिए एक ये भी काम करेंगे। ओके, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह की और भी वीडियोस जो पास्ट में मैं अपलोड की हैं आपने नहीं देखी तो आप उनको देख सकते हो, बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। ओके, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और आज का जो ओवरऑल अपना प्रॉफिट है फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का है। <laughs> सो कोई बड़ा प्रॉफिट नहीं है ये, आई नो, बट कोई बात नहीं। sideways market में हमारे स्टॉप लॉसेस बचे हुए हैं, यही बड़ी बात है।
सो अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी अच्छा सा ट्रेड अगर हमको मिलेगा तो अपने TELEGRAM CHANNEL के माध्यम से आप लोगों को हम इन्फॉर्म करेंगे। Okay, so thank you, good bye and we will meet again.